हेलो वेलकम बैक मैं बनीत कुमार आपका फिर्चे सवाथ करता हूँ आपके अपने चैनल बनीत करता हूँ जॉप से आपके अपने जॉप से तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो मैं जिस कंपनी में काम करता हूँ उस कंपनी में COVID-19 के 3 पेसेंट पाए गए और उनको होस्पिटल में एड्मिन कराए गया है और उस जिस जगह पे काम कर रहे थे उस जगह को सील कर दिया गया पूरी तरह से उस जगह को बेंड कर दिया गया है उस जगह पे कोई भी नहीं जाता उस डिपार्टमेंट के सारे लोगों को छुटी दे दिया गया है 48 घंटों क हो गई है फिर शो डिपार्टमेंट चालू हो गए कंपनी भी चालू है और कोबिट 19 के बचाप के लिए भी बहुत सारी चीजों का कंपनियों में यूज किया जा रहा है जैसे हर जगों पे हर डिपार्टमेंट पे सेनिटाइजर मास्क सब उपलब दे लोग आते हैं सेनिट होता है यह सब सुविधा के बाद लोग काम करते हैं इस वीडियो को बनाने का आज का यह मेरा मकसद यह है कि आपको एक सीड़ी मिलें जिसके उपर आप चहाड के अपनी जॉब तक पहुंच सके लोग अपनी पढ़ाई कंप्लीट करके बेठे हैं कि करोना जाएगा फिर लोगडाउन हटेगा मैं अपने जगों पर जाओंगा जॉब करने के लिए जहां में जॉब कर रहा था या फिर नई जॉब सर्च करूंगा तो यह वीडियो आपको एक नई सीड़ी मिलेगी जिसके उपर आप चहड के अपनी मंजील तक पहुँ सकते हो कि कि प्रॉलम तो हर जगह है कैसे इसको फेस करना है करोना आपके आजू बाजू आपके सहर में भी होगा और इस जगह पे लेकि उससे थोड़ा बज के रहना है अपने आपको सेनिटाइज करना है मास्क पहनना है और उसके बाद अपनी काम को अंजाम देना है तो बता दू वीडियो को हासे रिक्वार्मेंट्स है लेकिन कंपनियों के नाम में नहीं बताओंगा कि कोई फायदा नहीं क्योंकि आप यहां पर उपस्तित नहीं है उनको जॉइन करने के लिए उनका इंटरव्यू फेस करने के लिए तो मैं आपको बता दूँ मेरा एक इसका की सुविदा को ध्य को अदोरती दूसरा आपको एयरपोर्ट से आपको रूम इस पेकेज में आपको एक मैने तक की रहने की पूलय में विवस्था कि जायेगी तिसरा आपको यहां पर आपके कॉलिफिकेशन के मिलेगी जोम हैं लगा के दूना इस स्ञो PC में करने का जो इंटर्वू मोशतर, है विब्रेशन है वो में करवा के दूंगा इस पेकेज का छोटा सा एमाउंट है 10,000 का यह बहुत ही मामली सरकम है इतनी रिकम में आप सिर्फ पूना करके इस पेक के बारे महत्या जानकारी चाहते हूं, तो मुझे वाट्टीप करो जो नमबर आपको मेरे डिस्किपचन में मीलेगा और यदि हमारे चैनल पे नहे हो पुराने हो तो सस्क्राइब कर दो पुराने हो तो लाइक और कमेंट करना ना भूले तो बस आज की लिए इतना ही